इस वीडियो को देखने के बाद आप भी चाव से खाने लगेंगे दलिया नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल नैचरल नुस्खे में जिसमें हम आपको कुदरत के अनमोल, फल, फूल, सबजियों और आपको स्वस्त रखने वाले उनके गुणों से रूबरू कराते हैं जो जानकारी आजकल की भाग दोड भरी जिन्दगी में आप लोगों के लिए बेहत जरूरी होती हैं इसलिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें दलिये का प्रयोग आपको उजा से भरता है चावल की तुलना में दलिया को अधिक पौश्टिक माना जाता है इसमें फाइबर, खनेज और विटमिन्स अधिक होते हैं दलिया मैगनीशियम, आईरन और फॉस्फोरोस का भी अच्छा स्रोथ है दलिया खाने में स्वातिष् लिश्टिक होता है इसे मीठा या नमकीन दोनों तरीके से बनाया जा सकता है दलिये को सुबह नाश्टे की रूप में खाने से दिन भर कम भूख लगती है जिससे वजन कम करने में भी मदद मिलती है दलिये में कम कैलोरीज, कम फैट और उच्छ फाइबर होता है जो शरीर के वजन को कम करने में मदद करता है इसमें अगुलंशील फाइबर कब्स को रोकने और पाचन तंतर के स्वास्त को बढ़ावा देने में मदद करता है पेट के स्वास्त को बनाए रखने और साथ ही पेट के कैंसर के जोखिम को कम करने में भी मदद करता है दलिया प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट का बड़ा स्रोथ है जो शरीर की उर्जा प्रदान करने में सहायक है दलिया में फाइबर भी भरपूर मात्रा में पाया जाता है जो कैंसर के खिलाफ शरीर की रक्षा करने में मदद करता है दलिया खाने से हृदय रोग उच्छ कॉलिस्ट्रॉल और उच्छ रक्त चाप का खत्रा कम हो जाता है दलिया का सेवन मधुमे के रोगियों के लिए भी फाइदे मंद होता है दलिया पित पत्री के गठन को रोकने में मदद करता है तो दोस्तों आप तो आप जान ही गए होंगे कि दलिया किस तरह से हमारी सेहत के लिए फाइदे मंद है हम आशा करते हैं कि हमारे इस वीडियो से आपको लाप जरूर मिलेगा आज के लिए बस इतना ही अगले वीडियो में फिर से कोई नया नुस्खा लेकर हम आपकी सामने हाजिर हो जाएंगे आपकी राय और सुझाव हमारे वीडियो की कमेंट सेक्शन में लिखकर आप हमें बता सकते हैं सब्सक्राइब करें हमारा चैनल नैचरल नुस्खे और बेल आइकन को दबाएं लेटेस्ट कुद्रती नुस्खों से जुड़े वीडियो सबसे पहले देखने के लिए